साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक सौ इक्यावन से लेकर के एक सौ पिचहत्तर तक, ठीक है, यानी कि टोटल 25 क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे और इससे पहले के क्वेश्चन इनकी प्रीवियस वीडियोस में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो चलो सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है, एक सौ इक्यावन नंबर पे है कि <clears throat> Annabel Lee is the lyric poetry of, ये किसकी लिरिक पोइट्री है? तो ये एडगर एलन पो, यानी कि ए ऑप्शन हमारा सही होगा। <clears throat> बावन नंबर पे अगर हम बात करें, what do you understand by mock epic, आप मॉक एपिक से क्या समझते हो? तो मॉक एपिक कुछ नहीं होता बल्कि क्या होती है, एक पैरोडी होती है और एक नॉन सीरियस लिमिटेशन होता है किसका, एपिक का। तो सी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही हो जाएगा। <clears throat> तिरपन नंबर पे देखो, what is the style of an epic, epic का किस स्टाइल में लिखा जाता है? तो एपिक का ग्रैंड स्टाइल होता है, ध्यान रखना। तो बी ऑप्शन हमारा सही होगा, an epic should have a grand style, ठीक है, बी ऑप्शन। एक सौ चौवन नंबर पे, what is the source of Homer's Odyssey, Homer का जो ओडिसी है उसका जो है <clears throat> तो ये, ये ग्रीक मैथोलॉजी में लिखा हुआ है, ग्रीक मैथोलॉजी से इसका सोर्स लिया गया है, ध्यान रखना। होमर्स आपसे पूछा जाए कि होमर्स की ओडिसी का सोर्स कहाँ से है, तो ग्रीक मैथोलॉजी से, बी ऑप्शन। पचपन नंबर पे बात करें को how does an epic begin, epic जो है वो कैसे शुरू होता है? तो बाय इन्वोकेशन ऑफ म्यूज, किसी देवी या देवती का आवाहन करके, इन्वोकेशन करके जो है एपिक की शुरुआत होती है। जैसे हम भी किसी काम की शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले गणेश पूजन कराते हैं, उसी तरीके से वहाँ पर भी ये जो महाराइटर हुआ करते थे और बड़े-बड़े वर्क लिखते थे तो सबसे पहले किसका आवाहन करते थे, इन्वोकेशन ऑफ म्यूस, म्यूस यानी कि ज्ञान की देवी का आवाहन करते थे। एक सौ छप्पन नंबर की अगर हम बात करें तो who wrote Odyssey, Odyssey को लिखा किसने? अभी ऊपर पढ़ा था, किसकी ओडिसी है, होमर की ओडिसी है, वर्जिल की अनाइड, होमर की ओडिसी। तो ध्यान रखना होमर की ओडिसी और अनाइड किसकी है, अनीड जो है वो वर्जिल की है, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही होगा। पैराडाइज लॉस्ट जो है वो किसने लिखा, ये भी एक एपिक है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन अलग पूछा गया है। लिखा तो John Milton ने है, लेकिन यहाँ पे पूछा गया when was, कब लिखा गया पैराडाइज लॉस्ट, तो लिखा गया ध्यान रखिएगा सोलह सौ पैंसठ में, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ पे है पब्लिश कब हुआ, तो पब्लिश हुआ सोलह सौ सड़सठ में। तो यहाँ पे हम अगर आपको बताएं ये जो पैराडाइज लॉस्ट है इसको John Milton जी ने सोलह सौ अट्ठावन में लिखना शुरू कर दिया था और लिख करके इसको कंप्लीट कर दिया था सोलह सौ पैंसठ में, लेकिन यहाँ पे कंप्लीट हुआ था। इसके दो साल बाद John Milton जी ने इसको पब्लिश करवाया, कब? सोलह सौ सड़सठ में। तो सी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। ठीक है, next, how many sonnets did Shakespeare write? William Shakespeare ने कितने सोनेट लिखे? तो एक सौ चौवन सोनेट लिखे। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं, how many sonnets did Edmund Spenser contribute? Edmund Spenser ने टोटल कितने सोनेट लिखे? तो अट्ठासी सोनेट का कंट्रीब्यूशन दिया, अट्ठासी सोनेट। अगला क्वेश्चन है कि what is an active octave? Octave क्या होता है? ऑक्टेव में आठ लाइनें होती हैं। ठीक है, पेटार्कन सोनेट का फर्स्ट पार्ट ऑक्टेव और सेकंड पार्ट सस्टेट कहलाता है। ऑक्टेव में आठ और सस्टेट में छः। तो octave a stanza of eight line, यानी कि सी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा, सी वाला ऑप्शन। बोले कपलेट क्या होता है? अगर हम कपलेट की बात करें तो दोहा के लिए कपलेट कहा जाता है। किसको कहा जाता है? दोहा। और अगर हम इसकी बात करें तो दोहा में कितनी दो लाइनें होती हैं, तो टू लाइंस को हम क्या कहेंगे? कपलेट। इसीलिए हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन किया गया है कि a sonnet is a, sonnet में कितनी लाइनें होती हैं? चौदह लाइनों की पोइम को हम क्या कहते हैं? सोनेट कहते हैं। चौदह लाइनों की पोइम को हम क्या कहते हैं? सोनेट कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है फ्रॉम विच एज, कौन सी एज से sonnet begin to popular, sonnet जो है वो पॉपुलर होना शुरू हो गए तो लेट मिडिल एज से। किससे? लेट मिडिल एज से सोनेट को पॉपुलर होना शुरू हो गए। अगला एक सौ छियासठ नंबर पे हु इज क्रेडिटेड, किसको क्रेडिट जाता है विद इंट्रोड्यूसिंग करने के लिए और किस चीज़ का इंट्रोड्यूस करने के लिए? Okay, the sonnet from the sonnet form into English literature, English literature में सोनेट फॉर्म को इंट्रोड्यूस करने का श्रेय किसको जाता है? तो वो थे सर थॉमस बेट। कौन थे? Sir Thomas Bett. अगला, a tradition a traditional Italian or Petrarchan sonnet follows the rhyme scheme which, तो ट्रेडिशनल एंड पेटार्कन सोनेट कौन सी राइम स्कीम को फॉलो करते हैं? तो A B B A, A B B A और C D E C D E, यानी कि ए वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। ऑक्टेव और सस्टेट, यानी कि ऑक्टेव में चार चार लाइनों के दो स्टेंजा और सस्टेट में टर्सेट होती हैं, तीन तीन लाइनों की स्टेंजा दिखेंगे आपको।
168 पे John Milton on his blindness sonnet followed the rhyme scheme of, जो John Milton का ऑन हिज ब्लाइंडनेस है उसमें जो सोनेट है वो राइम स्कीम फॉलो करता है। कौन सी राइम स्कीम? पेटार्कन सोनेट, यानी कि ऑन हिज ब्लाइंडनेस जो है वो कौन सा है? पेटार्कन सोनेट है। कौन सा है? पेटार्कन सोनेट, जिसमें ऑक्टेव और सस्टेट में डिवाइड है। ऑक्टेव में 8 लाइनें और सस्टेट में 6 लाइनें। 169 पे देखो, विच पोएटिक फॉर्म, कौन सी poetic form comes from the Greek idiom meaning to sing, जिसका अर्थ होता है गाना या चैंट करना, and belong to the long buried tradition of lyric poetry, तो वो क्या है हमारा ओड, यानी कि सी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही हो जाएगा, संबोधन गीत। 170 नंबर पे अगर हम बात करें तो ode is after Greek letter reserved by his poets to convey their strongest sentiments. तो ये इसमें उन्होंने कहा कि ओड आफ्टर ग्रीक, ग्रीक के बाद ओड लेटर रिजर्व कर लिए गए बाय विच पोइट्स, जिन कवियों के द्वारा, टू कन्वे, शेयर करने के लिए, कन्वे करने के लिए, बताने के लिए, देयर स्ट्रॉन्गेस्ट सेंटिमेंट्स, अपनी जो है मजबूत भावनाओं को, यानी कि अपने अंदर की फीलिंग्स को शेयर करने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए। तो कौन थे वो? वो हमारे रोमांटिक पोइट्स थे। कौन थे? Romantic poets. अगला 170 पे विच कैन बी जनरलाइज्ड, किसको जनरलाइज्ड किया जा सकता है as a formal address to an event, a person और अ थिंग नॉट प्रेजेंट। ठीक है, तो इसमें सी यानी कि ओड में, ओड यानी कि विच कैन बी, तो ode can be generalised as a formal address of an event. किसी भी घटना को एड्रेसिंग करके बताया जाए या किसी व्यक्ति को एड्रेस किया जाए या किसी वस्तु को जो उस समय वहाँ पर प्रेजेंट ना हो, नॉट प्रेजेंट, जो उपस्थित ना हो, ठीक है, तो ये डेफिनेशन किसकी है? ओड की है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि ode on intimation of immortality from recollection of early childhood poetic work of, ये किसका पोएटिक वर्क है? तो ये जो है William Wordsworth का पोएटिक वर्क है। किसका है? William Wordsworth. ये ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। अगला क्वेश्चन हमारा बोले 172 पे विच लिटरेरी फॉर्म, कौन सी literary form is first developed by poet writing in ancient Greek. Ancient Greek में सबसे पहले लिटरेरी फॉर्म को जो डेवलप किया गया था, विकसित किया गया था, वो कौन सी है? तो वो हमारी ओड है, संबोधन गीत। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट बोले स्टॉप, एंटी स्टॉप और इपोड।
नेक्स्ट है हमारा 173 नंबर पे कि स्ट्रॉफ, एंटी स्ट्रॉफ और epode are the three parts of which poetic form, यानी कि कौन से पोएटिक फॉर्म को इन तीन भागों में बांटा गया, जिसका पहला भाग स्ट्रॉफ हो, दूसरा एंटी स्ट्रॉफ हो और तीसरा इपोड। स्ट्रॉफ, एंटी स्ट्रॉफ और इपोड में किसको बांटा जाता है? ओड को। और कौन से ओड को? पिंडारिक ओड को। तो सी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। इसके बाद 174 नंबर पे the poetic form which represent, जो रिप्रेजेंट करती है दी मेलोडी को, किसको? मेलोडी को, from melody form of story telling, जो स्टोरी टेलिंग हो, यानी कि एक ऐसी कहानी जो एक मेलोडी फॉर्म में गाई जाए, यानी कि गा का का के लय के रूप में गाई जाए, तो उसे हम क्या कहते हैं? उस पोएटिक फॉर्म को हम बैलड कहते हैं। क्या कहते हैं? बैलड, गीत, लोकगीत। अगला नेक्स्ट हमारा है कि which poetic form typically follows pattern the rhymed quatrain, यानी कि कौन सी पोएटिक फॉर्म को टिपिकली जो है फॉलो करती है a pattern of rhyme quatrain, तो वो भी कौन होता है? बैलड होता है, यानी कि ए ऑप्शन इसका भी क्या होगा? सही होगा। अब 176 पे ballad La Belle Dame Sans Merci is written by, ये जो बैलड है ला बेल डेम सन्स मर्सी ये किसके द्वारा लिखा गया? तो ये जॉन कीट के द्वारा लिखा गया है। बी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। ठीक है, तो आज के लिए साथियों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।